नमस्ते दोस्तों, सबसे पहले आप सबको होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। होली पे हम सब लोग अपने अपने घर में अलग-अलग तरीके की मिठाइयाँ, नमकीन चीज़ें बनाते हैं और कई लोग अपने घर में मालपुए भी बनाते हैं। मैं भी अपने घर में मालपुए बनाती हूँ, पर मैं आज जो मालपुए की रेसिपी लेके आई हूँ एकदम पारंपरिक तरीके वाले है, यानी कि जो नॉर्मल ट्रेडिशनल तरीका होता है, हमारी दादी या फिर मम्मियाँ घर में बनाती थी, वही तरीका आज मैं यहाँ पर आप सबको बताने वाली हूँ। और अगर आप इस तरीके से एक बार ये मालपुआ बना के खाएंगे तो आपको यही तरीका हमेशा पसंद आने वाला है। तो चलिए फटाफट से हम मालपुआ बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मालपुआ बनाने के लिए बनाएंगे चाशनी। चाशनी बनाने के लिए एक पैन में डालेंगे हम दो कप चीनी यानी कि शक्कर, और साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम एक कप पानी। तो हमें यहाँ पर जितनी चीनी इस्तेमाल करनी है पानी उसका आधा ही लेना है। तो मैंने यहाँ पर दो कप चीनी के लिए एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। और अब हम चीनी को हाई फ्लेम पे अच्छे से मेल्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चीनी को चलाते हुए अच्छे से घोल लेंगे और जैसे ही चीनी ये घुल जाएगी तब हम इसकी बनाएंगे एक तार की चाशनी। जी हाँ, हमें यहाँ पर मालपुओं के लिए एक तार की चाशनी तैयार करनी है। तो जब तक चाशनी हमारी रेडी हो रही है, यानी कि यहाँ पर चाशनी हमारी अच्छे से बन रही है, हम मालपुओं के लिए घोल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर रखा है एक बाउल। मालपुआ बनाने के लिए मेरे पास यहाँ पर ये ढाई सौ ग्राम खोया यानी कि मावा है और एकदम फ्रेश मावा है। और मावा आपको दूध की दुकान पे, जो डेयरी वाली दुकान होती है ना, उस पे बहुत आसानी से ये मिल जाएगा। तो हम इसका इस्तेमाल करके आज ये मालपुए बनाएंगे। तो खोए को डालेंगे हम एक बड़े से बाउल में। चीनी घुलने के बाद चाशनी यहाँ पर हमारी बन गई है और इसको उबलते उबलते दो मिनट हो गए हैं। हम चेक कर लेते हैं। अंगूठे और उंगली की मदद से इस तरीके से हम चेक करेंगे। यहाँ पर एक तार बन रहा है, यानी कि एक तार की चाशनी हमारी हो गई है बनके तैयार। गैस को हम बंद करेंगे और चाशनी को रख देते हैं हम साइड में। तो खोए को हमें हाथों की मदद से थोड़ा सा अच्छे से मैश कर लेना है और इसको हमें स्मूथ कर लेना है। ध्यान रखना है कि इसमें बिल्कुल भी कोई लम्स यानी कि गुठलियाँ ना रहें। खोया यहाँ पर हमारा एकदम स्मूथ हो गया है और इसमें एक भी गुठली नहीं है। खोया स्मूथ हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। ये रूम टेम्परेचर पे ठंडा किया हुआ दूध है।
और मिलाएंगे खोए को दूध में हम अच्छे से। तो हम हाथों की मदद से अच्छे से मिला लेंगे और इसको एक सार कर लेंगे, यानी कि बिल्कुल प्रॉपर से स्मूथ कर लेंगे। खोया यहाँ पर दूध में अच्छे से मिल गया है। तो अब हम इसमें मैदा डाल देंगे और साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच इलायची पाउडर और डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। ये हम यहाँ पर फूड कलर की जगह इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ पर फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ध्यान रखना है कि कलर येलो ही लेना है। मिला लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये जो हमने पेस्ट बनाया है ये थोड़ा सा थिक है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा दूध और डालेंगे, लगभग आधा कप के करीब। मिला देंगे दूध को हम अच्छे से। तो यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि ये जो बैटर है ये परफेक्ट होना चाहिए। अगर बैटर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट नहीं होगी तो मालपुए अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए, आप यहाँ देख सकते हैं कि एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी वाला यहाँ पर ये बैटर बना है। तो हमें इसी तरीके का बैटर बनाना है कि जब हम इसको इस तरीके से डालें तो तुरंत ही लाइन बाय लाइन ऐसे गिरने लगे। ये देखिए। तो चलिए अब हम मालपुए तल लेते हैं। तो मालपुए तलने के लिए मैं यहाँ पर ये 250 ग्राम देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो तेल में भी मालपुए तल सकते हैं, पर जो घी से इसका स्वाद है वो बढ़िया आता है। तो मैंने यहाँ पर ये देसी घी का इस्तेमाल किया है और घी को कर लेते हैं हम अच्छे से गर्म। तो अभी हम फ्लेम को हाई रखेंगे। जैसे ही घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम गैस का जो लौ है वो धीमा कर देंगे और धीमी आंच पे ही हम मालपुआ तलेंगे। तो ये ट्रिक है, जब भी आप मालपुआ तलें तो धीमी आंच पे ही तलें, उनको आप हाई फ्लेम पे ना तलें। घी यहाँ पर गर्म हो चुका है, तो चलिए अब हम मालपुए तल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये बड़े साइज़ की चम्मच ली है, चम्मच भर के हम यहाँ पर इसमें बैटर डालेंगे।
तो मैं यहाँ पर ये एक बार में तीन मालपुए बना रही हूँ और थोड़े से छोटे-छोटे साइज़ के बना रही हूँ। अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप एक बार में एक ही मालपुआ बनाएं, क्योंकि अगर आप एक बार में इकट्ठे तीन या चार मालपुआ बनाएंगे तो मालपुआ आपस में चिपक जाएंगे।
गैस को हम लो करेंगे और लो फ्लेम पे ही मालपुओं को हम अच्छे से तलेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये जो मालपुआ है जैसे ही हमने इसमें डाले तो थोड़ी देर बाद ये ऊपर तैरने लगे हैं, तो यानी कि नीचे से ये सिकने लगे हैं। तो अब हम इनको पलट लेते हैं। पलटने के लिए मैं यहाँ पर ये चिमटे का इस्तेमाल कर रही हूँ, यानी कि जो हम घर में रोटी पलटने के लिए चमीटा इस्तेमाल करते हैं उसका मैं यूज़ कर रही हूँ।
तो मालपुओं को हम उलटते पलटते हुए अच्छे से सुनहरा कलर होने तक तल लेंगे। एक बार और इनको हम इस तरीके से पलट लेते हैं। तो थोड़ा सा हम धीरे से यानी सावधानी से पलटेंगे। तो मालपुए यहाँ पर हमारे तल गए हैं। मालपुए यहाँ पर हमारे तल गए हैं। तो इनको हम निकाल कर डायरेक्ट ही चाशनी में डाल देते हैं। एक बार इनको हम इस तरीके से पलट देंगे जिससे कि चाशनी इनके अंदर अच्छे से भर जाए। तो इसी तरीके से हम और मालपुए भी बना लेते हैं। धीमी आंच पे मालपुओं को इसलिए तला जाता है क्योंकि मालपुए मैदे से बनाए जाते हैं और ये थोड़े से मोटे होते हैं। अगर इनको हम हाई फ्लेम पे तल देंगे तो अंदर से ये कच्चे रहेंगे। तो ज़रूरी है कि फ्लेम को धीमा ही रखें, इससे अंदर तक सिकेंगे और मालपुए थोड़े से क्रिस्पी रहेंगे। तो इनको हम पलट लेते हैं। मालपुओं के अंदर चाशनी अच्छे से भर गई है तो इनको हम सर्व कर लेते हैं। मालपुओं के अंदर चाशनी अच्छे से भर गई है और बढ़िया यहाँ पर ये मालपुए बन गए हैं। तो ये मैंने इनको रख लिया है एक प्लेट में और अब हम करेंगे इनको गार्निश। तो यहाँ पर मेरे पास ये थोड़े से बादाम हैं, बादाम को हम चॉप करके इनके ऊपर गार्निश करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पिस्ता का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, मालपुए यहाँ पर हमारे बन के तैयार हो गए हैं। तो एक कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सुखी रहिए, नमस्ते।